तो स्वागत एक बर फिर से आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल टिका हूँ पर जीसे के फिरंट्स आपको मेरी फाहत में नजर आ रहा है ओपो करीनो फॉर प्रो तो इसका यहां पर फुल डिटेल यहां पर टेस्ट करने वाले केमरे को लेकर करके इसका स्लो पिक्सल सेल्फी देखने को मिल जाएगी सबसे पहले आपको दिखता स्लो मोशन वीडियो में ने कैप्चर कर रहा है तो स्लो मोशन के अंदर जो फीचर्स इसके अंदर फोन में जो दिये वह सबसे जादा खास और इंटरेस्टिंट इसलिए हैं क्योंकि यहां पर जो मोट तो यहां पर आपको जो और और फोटो अब देखेंगे वह काफी बडिया से क्ैप्चर करता है आपकी जो नेच्रो अगर का मोटर करके तो फ्रंट में थोड़ा सा लेगिं पीछे ज़ादा ज़ादा लाइन होगी तो यहां पर वाइटने से आपको ज़्यादा अपने फो करके जो edges है आस पास कि वो काफी बढ़िया है यहाँ पर clear दिखती है आपको जूदा है यहाँ पर फोटो में आपके भी गड़ते नहीं है यह जो है नॉर्मल सेंपल 48 MP से लिया है इसको तो यहाँ पर जो देख सकते हैं bricks के बिल्कुल लैच्टर कर आपको यहाँ पर नजर आ जाते हैं और साथ-साथ यहाँ पर जो डाइडामिक रेंज फोटो की वह काफी बढ़िया से clear से निकल कर आती है तो रेनो 4 में यह काफी अच्छी चीज़ है 8 MP का वाइड एंगल है उसी से यह शोट लिया है तो वाइड एंगल के मुकाबले में रेंज हो है काफी इस से मैंने capture करा इससे पहले आपने फोटो देखा वह और यहाँ पर उसी जगह से मैंने इसको वाइड एंगल से लिया तो पूरा मोड यहाँ पर capture कर लिया अब यहाँ पर जूम करते हैं यह जीरो एकस पर मैंने रखा है आगे जो आपको सामने दिख रहा होगा है यहाँ पर हम टेंकी उपर फोकस करने वाले वाटर टेंक बना हुआ है वहाँ पर तो उसी की तरफ यहाँ पर जूम करके आपको दिखाता हूं कि यहाँ पर उसके हिसाब से केसी फोटो मिलती है यह मैंने 2x करा काफी बढ़िया यहाँ पर इस क्वालिटी के अंदर भी चीज हमें लेकिन जो पीछे हमारा टेंक है वह काफी क्लोज आ जाता है 5x के जूम के क्वालिटी में और मच्छर मखी जो हमारे फोटो में आती है उससे जदा नहीं पर देखते हैं हम बिल्कुँ क्लोज इनफ उसके पास तक पहुच जाते हैं काफी बढ़िया यहाँ पर टेलिंग जो है 10x तक देखने को बलती है अधर हम पुराने ही फोन्स को उठाके जिनमें 10x जूम आरा तो ओपो के या फिर वीवो के तो काफी जादा हमें यहाँ पर अच्छी चीज फिचर नहीं आती थी लेकिन यहाँ काफी अच्छा काम करा है प्लैन शोट्स है नॉर्मल ग्रास काफी बढ़िया चीज निकल कर आती है बिल्कुल हरा भरा सारी चीज हो रहे थी पानी के रभी हलकी फूल की बूंदे भी गर रहे थी तो मतलब और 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 काफी बढ़िया कैप्चिरिंग क्वालेट आपको देखने को मिल जाती है हलकी फूल के जगह पर थोड़ा सा कलर क बूस्ट कर देता है बाकी तो सारी और और काफी बढ़िया सी आपको यहां पर देखने को मिल जाती है लेकिन इस प्राइस सेग्मेंट के में बात कर दो थोड़ा सा और हम यहां पर मान सकते हैं यह देखिए पॉट्रेट चोट जो है मतलब एक उबजिक्ट आप देख सकत हमारे फोटो की क्वालिटी पर नहीं पड़ता जितने अधर फोन में देखता है यह देखते हैं मतलब यहां पर डेसला रखा था मैंने ऑबजिक्क को क्लियर करा पीछे के सारी चीज़ बलर होकर एक उबजिक्क को मैंनली फोकस करके यहां पर आपके फोटोस के अंदर क्वालिटी आज जाएगी तो यहां पर काफी बढ़िया चीज हमें फॉन में देखने को मिलती है यह कुछ वीड़ियो क्लिप से जहां पर आप देख सकते हैं काफी बढ़िया चीज आपको मिल काफ़ी बड़ा क्लेरेटी है इस फोन के अंदर हम जानते हैं उसके अलग-अलग पिक्सल रोजोलोशन पर हम इसको सैट करके पूरा वीडियो दिखाएंगे किसके अंदर आपको स्टेबल मोड नॉर्मल अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करते तो किसके अंदर आपको मिलता आप दिख रहा होगा बिल्कुल क्लियरली लेकिन अभी इतना में कुछ शाही नहीं यहां पर हो रहा है तो में नहीं समझ पर आपको इसके ब्लुक्ल नजर आ रहा है क्या चीज यहां पर चीज़ों को आफक्ट कर रही है प्लस कि उसके capturing quality यहां पर ज्यादा भेदर से कर टेस्ट करते हैं यहाँ पर आपको नजर आ रहा है कि फोन का पूरा इसको बिल्कुल हर तरीकी से में हिला कर देख रहा हूं, शेक मोड भी देख लेते हैं कि वह काफी जादा भैथर इन से आ जाती है, आपके जन्यम्स शोट कर आप दिवान है तो यहाँ पर जो है स्नेम्टिक शॉर्ट की वीडियो अगरा आप काफी बढ़िया से शूट कर पाएंगे जैसे कि अगर आप अपने वीडियो के अंदर यहां पर ज्यादा चीज़े काप्चर करना चाहते हैं एक ही मुमेंट के अंदर तो उसके लिए वाइड इंगल का भी यहां पर वीडियो म जाएका आपको कितना है यहां पर आपके वीडियो के अंदर जो क्याप्चरिंग वालिटी है यहां नजर आ जाते हैं यह मेरा फ्रेंड गो काफी बड़िया चीज यहां पर आपको दिख रही है मतलब वीडियो मोड तोन इस फोन के काफी शानदार से